किस को रिप्रेजेंट कर रहा है, टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसमें मैं क्या प्लस कर दूगी? 9 प्लस कर दूगी, तो कितना आ जारेगा? 99 की नाे? वेल्कम. वेल्कम. बेक वेल्कम. दुगा है, वाप्लव, बहुत अच्छे होगे. आज उसके आगे वाली वीडियो पागी हूँ वार्विं के सम्चे उपर. लास्ट ताइम हमने वन्स और टेंस सीखे थे क्योंकि वन्स और टेंस अगर बच्चे का क्लियर निया तो बॉर्विंग हम बहुत जादा टफ हो जाएगा हमारी उसे समझाना तो क्या होता है इससे पहले में वीडियो बना चुकी हूं वन्स और टेंस लिए टूट ऑफिस बच थी मेरे पास टू बच कहीं ऐसी करके हम सम्स करते थे ठीक है सिंपल सम्स हुआ करते थे अब बार कर लेते हैं थोड़ी बॉर्विंग की बॉर्विंग मतलब किसी से लेना हमारे पास कुछीज कम पढ़ रही है इसकी वैल्यू क्या है जीरो है इसकी वैल्यू क्या है फाइव है क्योंकि वन्स की प्लेस पे हैं यह एक बंडल को रिप्रेजेंट कर रहा है और कितने बंडल को सिर्फ एक बंडल को और एक बंडल कितने का होता है दस का होता है एक बंडल यह मैंने बताया था ठीक है यहां पर कितनी है? 10 हैं तो मेरे पास खूभी कुछ भी नहीं है, 0 है मेरे से 5 टॉफी मांगी नहीं, आप मेरे 5 टॉफी तो नहीं है अब मैं सोचूंगी मैं किसे से मांग लेती हूँ मेरी फ्रेंट के पास क्या बता? टॉफी स्पड़ी हों तो मैं मांगूंगी, मैंने देखा, मैंने अपने बगल में देखा, मैंने का भाई, तुम्हारे पास कोई टॉफी है क्या, उसने का मिरे पास एक डबा रखा है, 10 के प्रेसर मतलब 10 का बंच रखा है उसके पास 1-2 टॉफी नहीं है उसके पूरी 10 टॉफीया है एक का मतलब क्या है डबबा मतलब 10 टॉफी है उसके पास तो मैंने कर ठीक है तुम ये डबबा मुझे दे दो यह दब्बा मैँ लेती हूँ और मुझी किसी भो देना है मैंने उस से बोरो कर ली तो उसले का ठीपे ले जालो उसके पास क्या बचा दब्बा तो मैंने ले लिया पुरा उसके पास कुछ भी नहीं बचा 0 बच किया अब यहां पर कितना हो गया मैं दस ले आई थी तो अब मेरे पास डब्बे में कितनी टॉफीज हैं तेन मैंसे मैंने कितनी नपाइब दे दिदी तो डब्बे में कितनी टॉफीज बची हैं वाम difference कर दी तो किटी वची यहां पर टूछी यहां पर है यहां फूर यहां ले सकते हैं दूसरा कर इसं़ा हम हो cookie फिil tough so час यहां फूर है और यहां आ बना दिखुर कर दिया अप्छ व Unter начала काटि gigan मेर पास तो आप क्या चार टौफी हैं अब उसने मालियों उससे एट टॉफी कैसे दें उसके पास मैं फिर अपने पुच्छोंगी भाई तेरे पास है क्या कुछ तो उसने भूला मेरे पास एक पूरा डपा है एक वन टेन्स की प्लेस पे मतलब कितना है ये टेन है पूरा उसके पास दस का उसने का में पास एक डबबा है पूरा एक डबबा दस टॉफियों का रखा है बैने का ठीक है पूरा का पूरा ही लोंगी मैं उससे ये तो मैंने उसको ला ही डबबा मुझे दे तो उसके पास क् तो कुछ नहीं बचा उसने डबबा मुझे देती हो 10 वाला तो यहां क्या बचा जीरो और यहां पर कितना आया में पास 10 टॉफिस आ गई उस डबे में कितनी टॉफिस थी बंच कितने का था 10 अब मेरे पास कित्ती होग फ्रक्राइब 4 मेरे पास पहली से थी 10 मैंने और ले ल इसे मैं 8 माइनस कर दूंगी ठीक है कित्ती बची 6 तॉफी बचकी मिर पास डब्बे में देने के बाद 14 में से मैंने 8 तॉफी दे दी जब वो मांग रहा था मिर पास कित्ती बची 6 ठीक है अब एक और एक्जामपल ले लेते हैं इस बार हम यहां पर 2 ले लेते हैं टैंस की प्लेस के 24 ले लेते हैं और यहां फिर 5 ले लेते हैं ठीक है फिर अब मेरे पास सिर्फ 4 टॉफी हैं अब हो मांग रहा है 5 टॉफी अब मेरे पास फिरखम पड़ रही है अब मेरे को टॉफी चाहिए तेरे पास है क्या उसने गोला मैं पास 2 डब्भे हैं 10 लिए 10 की प्लेस के मतलब 10 10 को रिप्रजेंट करना है तो बंडल को Reprezentेंट करेगा हूं वन था तो बंडल को Reprezent Can करना था टाइम के टू है तो बंडल्स को रिप्रेजेंट करेगा मतलब उसके पास कित्ते बंडल्स हैं तू बंडल्स हैं दस-दस के मतलब उसके पास दो डब्बे हैं दस-दस टॉफी के ठीके मैंने का ठीके मुझे एक डबबा दो मेरे को एक डबबा चाहिए उसने का ठीके यहाँ पर उसने एक डबबा उसने मुझे दे दिया मतलब 10 टॉफी उसने मुझे दे दी हम टॉफियों की बात कर रहे हैं तो 10 टॉफी उसने मुझे दे दी उसके पास किती टॉफी बच बचा मतलब 10 टॉफी का वन डबबा बचा उसके पास ठीक है मतलब वन डबबा बचा 10 की प्लेस हमारे पास दिकती है 1 अब 10 हमारे पास आगे 10 का डबबा मैंने फिर ले लिया उसमें 4 टॉफी में पास की टहली से 4 टॉफी कितनी हो गई मेरे पास 10 प्लस 4 14 टॉफी सोगी मैंस कर दूंगी तव मेरे पास कितनी बचेंगी नाइन बचेंगी ठीक है अहां बचा पीक इतना बचा तोटल यहां पे कितना था यहां पे 1 ऑण बचा, तो 10 के प्लिस पे वहां गया? किसको रेप्रेजेंट कर रहा है? तो 10 को रेप्रेजेंट कर रहा है? उसमें किसछाद कर दूंगे? 9 amp does कर दूंगे तो कितना आ जाएगा? 19 आ जाएगा यही मतलब हुआ न कोशेंगा वन बंडल को रेप्रेजेंट कर रहा है दस के एक बंडल को 10 के वन बंडल को रेप्रेजेंट कर रहा है 10 को रेप्रेजेंट कर रहा है 9 मतलब 9 मतलब सिर्फ 9 है 10 प्लस 9 कितना हुआ 19 24 में से 5 जाएगा तो कितना बचेगा 19 बचेगा तो हम ऐसे लाइव एक्जामपल देखे बच्चों को ऐसे समझा सकते हैं आप में बहुत से लोग ऐसा करते भी होंगे और को सीजेशन से तो भी मुझे आप बता सकते हैं बहुत सारी वेज होते हैं वह पर बच्चों को बताने के लिए तो अगर आपको लगता है वीडियो किसे काम आसकते हैं तो मुझे फौरवड कर दिजीगा मतलब इस वीडियो को फौरवड कर दिजीगा उन्तद मिलते हैं पर किसी नेक्स वीडियो में यहीज़ के साथ तब के लिए दो टेक केर और थैंक यू वाशी माय बीज़ा बाइ